मेरे छोटू से गार्डेन में लगे थे ताजे ताजे बेबी कॉर्ण तो मैंने उसका बना डाला बेबी कॉर्ण पिजा तो मैंने यहाँ पर बेबी कॉर्ण को अच्छे से बॉयल कर लिया और यहाँ पर ले लिया एक डो जिसमें मैंने फोक से उसमें पंचर कर लिया और हमे और उसके उपर से रखती ब्लाइक ओलिफ और एक अच्छे से फ्लेवर के लिए डाल दिया और गैनो और चिली फ्लेक्स और बस तीन मिनिट के बेक के बाद ये बिल्कुल तयार हो चुका है वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें